इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अब धी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दे क्योंकि इन में से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पढ़ सकता है. सबसे आम साइड इफेक्ट में चली आना, डायरिया, दस्थ, पेट, फूलना, अपच, ओल्टी, पेट में दर्द, पसीना आना सिर्द, तवचा पर राश, कपकपी और हृदेगती बढ़ना होते हैं. इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आम तोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा स शराब पीने से बचें क्योंकि इससे अधिक नींदा सकती है. सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाब न दें. यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइज लेना फायदे मंद है. यदि आप गर्भवती हैं, गर्भाव एस्थेकाइंड एक्सपेक्टोरांट के मुख्य इस्तेमाल बलगम वाली खांसी का इलाज. एस्थेकाइंड एक्सपेक्टोरांट के लाब बलगम वाली खांसी का इलाज. एस्थेकाइंड एक्सपेक्टोरांट शुगर फ्री से गार्हे म्यूकस को पतला करने में मदद म और आपको अपने रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में मदद मिलेगी. यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है, आमतोर पर कुछ मिंटों के भीतर काम करना शुरू करता है और इसका प्रभाव कई घंडों तक रहता है. डॉक्टर की सलाह के अनुसार एस्थेकाइंड एक्सपेक्ट और आंट शुगर फ्री लें. जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता, तब तक इसका इस्तेमाल बंद ना करें. यह दवा लेने से आप लक्षणों की चिंता किये बिना बेफिक्र होकर अपनी जिंदगी जी सकते हैं. एस्थेकाइंड एक्सपेक्ट और आंट के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्थ हो जाते हैं अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें एस्थेकाइंड के सामान्य साइड इफेक्ट में चली आना डायरिया दस्त पेट फूलना अपच उल्टी पेट में दर्द पसीना आना चक कर आना सिर्दर्थ वचा पर रैश हाइड जटके लगना हरिदे गती बरना एस्थेकाइंड एक्सपेक्ट औरांट का इस्तेमाल कैसे करें इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें इस्तेमाल करने के पहले लेवल की जाँच कर लें इसे मापने वाले कपसे मापें और फिर पिएं इस्तेमाल करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं एस्तेकाइंड एक्सपेक्ट और आंट शुगर फ्री को खाने के साथ या भू के पेट भी ले सकते हैं लेकिन बेटर यह होगा कि इसे एक तैस समय पर लिया जाए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।